Hey guys, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब अच्छे होंगे।
आज मैं आप सबके साथ गाजर की बहुत ही मज़ेदार और Tasty recipe शेयर करने जा रही हूँ। गाजर का हलवा तो आपने कई बार खाया होगा, तो आप एक बार इस तरीके से gajar ki kheer बना के देखें, ये इतना मज़े का बनता है ना कि आप हलवा तो भूल ही जाएंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पर आधा कप चावल को भिगो कर रख दिया है आधे घंटे के लिए। और ये मैंने ना मोटे वाले चावल लिए हैं, इसके खीर वगैरह अच्छे बनते हैं। आप कोई सा भी चावल ले सकते हैं जो भी आपके पास घर में ईजिली अवेलेबल हो। और इसे हम डाल देंगे मिक्सिंग जार में, क्योंकि हमें इसे हल्का सा ग्राइंड करना है, दरदरा सा पीस लेना है। इससे जो खीर का टेक्सचर है वो बहुत ही अच्छा आता है और टेस्ट भी बहुत अमेजिंग आता है। तो इसे हम हल्का सा ग्राइंड कर लेंगे, बिल्कुल पल्स मोड पे आप इसे दो तीन सेकंड के लिए चलाएंगे ना तो ये हो जाएगा। ये देखिए बिल्कुल फाइन आपको नहीं पीसना है, हल्का सा मैंने इसे दरदरा ही रखा है। इसे अभी हम साइड में रखेंगे। इसके बाद मैंने यहाँ पर ले लिया है आधा किलो गाजर। इसे मैंने छील कर अच्छे से वॉश कर लिया है। तो गाजर को हमें ग्रेट कर लेना है यहाँ पर। तो हम इस तरह से एक मोटा वाला कद्दूकस लेंगे, मोटे छेद वाला, और इसे हमें कद्दूकस कर लेना है पूरे गाजर को। ये देखिए इस तरीके से मोटा मोटा आपको थोड़ा कद्दूकस करना है इसे, वरना अगर आप महीन वाले से करेंगे ना तो ये बिल्कुल खीर में जाके इतना ब्लेंड हो जाएगा कि पता ही नहीं चलेगा कि आप गाजर का खीर खा रहे हैं, वो बिल्कुल हलवा सा बन जाएगा। तो ये देखिए मैंने इसे कद्दूकस कर लिया है इस तरीके से। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, इसमें ऐड करेंगे हम देसी घी एक चौथाई कप जितना। इसके बाद हम इसमें गाजर ऐड कर देंगे जो हमने कद्दूकस किया है हाफ के जी। और गाजर को हमें घी के साथ भूनना है कम से कम दस मिनट के लिए, लो टू मीडियम फ्लेम पर आप इसे भूनें। इससे बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है देसी घी में। जब गाजर इस तरह से भुन जाता है तो खीर में बहुत ही अमेजिंग फ्लेवर आता है। तो आप इसे इस तरह से भून के बनाएं। तो यहाँ पर मैंने इसे देखिए दस मिनट के लिए भूना है और आप देख सकते हैं कि इसका जो कलर है वो भी चेंज हो गया है पहले से। अब हमने जो चावल को ग्राइंड करके रखा है ना वो भी यहाँ पर ऐड कर देंगे। और चावल को भी हम घी में एक मिनट के लिए कुक कर लेंगे गाजर के साथ। तो देखिए मैंने यहाँ पर एक मिनट के लिए चावल को भी कुक किया है। अब हम इसमें दूध ऐड करेंगे। ये मैंने बफेलो Milk लिया है, एक लीटर है पूरा। और इसे इसमें डाल के हमें चलाते हुए इसे पकाना है, छोड़ना नहीं है आपको। अगर आप इसे छोड़ देंगे तो हमने चावल ना पीस के डाला है तो वो उसकी गांठें बन जाएंगी, गुठली बन जाएगी। तो आपको छोड़ना नहीं है, इसे लगातार चलाते हुए पकाना है। और इस तरह से आप एक लैडल से चलाएंगे ना तो जो भी गांठ रहती है वो भी मैश हो जाती है पूरी। तो आप एक लैडल ले लें और इसे गाढ़ा होने तक हम पकाएंगे, जब तक कि चावल के जो छोटे छोटे दाने वो कुक नहीं हो जाते और ये इस तरीके से गाढ़ा नहीं हो जाता, तब तक हमें इसे पका लेना है। और अब हम लास्ट में इसमें ऐड करेंगे चीनी। तो मैंने यहाँ पर ये एक कप चीनी लिया है। आपको अगर मीठा कम चाहिए तो आप थ्री फोर्थ कप जितना डाल सकते हैं।
वरना इतनी बिल्कुल परफेक्ट है। लास्ट में इसमें चीनी ऐड करके हम इसे दो मिनट के लिए और कुक करेंगे। और आप देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा क्रीमी और डिलीशियस लग रहा है और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। तो एक बार आपको इस रेसिपी को ट्राई ज़रूर करना, ये आपको बहुत पसंद आएगा। आप गाजर का जो हलवा है ना वो खाना भूल जाएंगे। लास्ट में इसमें ऐड करेंगे हरी इलायची पाउडर और थोड़े से कटे हुए काजू, बादाम और पिस्ता। आपको जो भी ड्राई फ्रूट्स ऐड करना है वो आप कर सकते हैं। इसमें गरी भी बहुत अच्छा लगता है, लेकिन मेरे पास अभी नहीं था। और इसे डालकर हम मिक्स करेंगे, गैस का फ्लेम बंद कर देंगे और अब हम इसे सर्व करेंगे।
तो ये देखिए
मैंने इसे सर्व कर दिया है, आप भी इसे ज़रूर ट्राई करें और अपने फीडबैक मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें।
मिलते हैं नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Till then bye bye, take care.